हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल डेल्टा ग्लैड में। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल करें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बिहार की ऐसी शख्सियत के बारे में जिनको उत्तर भारत का क्रांति का जनक, अर्जक संस्कृति एवं साहित्य के पैरोकार, शोषित सामाजिक दल तथा बहुजन पार्टी के संस्थापक, मंडल कमीशन में सहयोग के साथ साथ भारत में लेनिन के नाम से जाने जाने वाले बाबू जगदेव प्रसाद के बारे में। भारत के बिहार प्रांत में जन्मे एक क्रांतिकारी राजनेता थे। इन्हें बिहार लेनिन के नाम से भी जाना जाता है, जिन्होंने एक अच्छे समाज को गढ़ने में जी जान लगा दिया। जगदेव प्रसाद का जन्म 2 फरवरी 1922 को जहानाबाद के समीप कुर्था प्रखंड के कुरहारी ग्राम में दांगी समुदाय के परिवार में हुआ था। इनके पिता प्रयाग नारायण पास के प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक थे तथा माता रासकली अनपढ़ थीं। अपने पिता के मार्गदर्शन में बालक जगदेव ने मिडिल की परीक्षा पास की। उसके बाद वे हाई स्कूल के लिए जहानाबाद चले गए। निम्न मध्यम वर्गीय परिवार में पैदा होने के कारण जगदेव जी की प्रवृत्ति शुरू से ही संघर्षशील तथा जुझारू रही और वे बचपन से ही विद्रोही स्वभाव के थे। जब वे शिक्षा हेतु घर से बाहर रह रहे थे, उनके पिता अस्वस्थ रहने लगे। जगदेव जी की मां धार्मिक स्वभाव की थी। जगदेव जी ने तमाम घरेलू झंझावतों के बीच उच्च शिक्षा ग्रहण किया। पटना विश्वविद्यालय से स्नातक तथा परास्नातक उत्तीर्ण किया। वहीं उनका परिचय चंद्रदेव प्रसाद वर्मा से हुआ। चंद्रदेव ने जगदेव बाबू को विभिन्न विचारकों को पढ़ने, जानने, सुनने के लिए प्रेरित किया। अब जगदेव जी ने सामाजिक राजनीतिक गतिविधियों में भाग लेना शुरू किया और राजनीति की तरफ प्रेरित हुए। इसी बीच वे सोशलिस्ट पार्टी से जुड़ गए और पार्टी के मुखपत्र जनता का संपादन भी किया। एक संजीदा पत्रकार की हैसियत से उन्होंने दलित पिछड़ों शोषितों की समस्याओं के बारे में खूब लिखा तथा उनके समाधान के बारे में अपनी कलम चलाई। 1955 में हैदराबाद जाकर अंग्रेजी साप्ताहिक सिटीजन तथा हिंदी साप्ताहिक उदय का संपादन आरंभ किया। प्रकाशक से भी मनमुटाव हुआ, लेकिन जगदेव बाबू ने अपने सिद्धांतों से कभी समझौता नहीं किया। संपादक पद से त्यागपत्र देकर पटना वापस लौट आए और समाजवादियों के साथ आंदोलन शुरू किया। बिहार में उस समय समाजवादी आंदोलन की बयार थी, लेकिन जेपी तथा लोहिया के बीच सैद्धांतिक मतभेद था। जब जेपी ने राम मनोहर लोहिया का साथ छोड़ दिया, तब बिहार में जगदेव बाबू ने लोहिया का साथ दिया। उन्होंने सोशलिस्ट पार्टी के संगठनात्मक ढांचे को मजबूत किया और समाजवादी विचारधारा का देशीकरण करके इसको घर घर पहुंचा दिया। जगदेव बाबू ने उन्नीस सौ सड़सठ के विधानसभा चुनाव में संसोपा, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, उन्नीस सौ छियासठ में प्रजा सोशलिस्ट पार्टी और सोशलिस्ट पार्टी का एकीकरण हुआ था और उसके उम्मीदवार के रूप में कुर्था में जोरदार जीत दर्ज की। उनके अथक प्रयासों से स्वतंत्र बिहार के इतिहास में पहली बार संविद सरकार बनी तथा महामाया प्रसाद सिन्हा को मुख्यमंत्री बनाया गया। जगदेव बाबू तथा कर्पूरी ठाकुर की सूझबूझ से पहली गैर कांग्रेस सरकार का गठन हुआ, लेकिन पार्टी की नीतियों तथा विचारधारा के मसले लोहिया से अनबन हुई और कमाई धोती वाला और खाई टोपी वाला की स्थिति देखकर संसोपा छोड़कर 25 अगस्त उन्नीस सौ को शोषित दल नाम से नई पार्टी बनाई। उस समय अपने भाषण में उन्होंने कहा था, जिस लड़ाई की बुनियाद आज मैं डाल रहा हूँ वो लंबी और कठिन होगी। चूंकि मैं एक क्रांतिकारी पार्टी का निर्माण कर रहा हूँ, इसलिए इसमें आने जाने वालों की कमी नहीं रहेगी, परंतु इसकी धारा रुकेगी नहीं। इसमें पहली पीढ़ी के लोग मारे जाएंगे, दूसरी पीढ़ी के लोग जेल जाएंगे तथा तीसरी पीढ़ी के लोग राज करेंगे। जीत अंततोगत्वा हमारी ही होगी। जगदेव बाबू एक महान राजनीतिक दूरदर्शी थे। वे हमेशा शोषित समाज की भलाई के बारे में सोचा और इसके लिए उन्होंने पार्टी तथा विचारधारा किसी को महत्व नहीं दिया। मार्च 1970 में जगदेव बाबू के दल के समर्थन से दरोगा प्रसाद राय मुख्यमंत्री बने। बिहार में राजनीति का प्रजातंत्रीकरण को स्थायी रूप देने के लिए उन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक क्रांति की आवश्यकता महसूस किया। वे रामस्वरूप वर्मा द्वारा स्थापित अर्जक संघ स्थापना 1 जून उन्नीस सौ अड़सठ में शामिल हुए। 7 अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को शोषित दल तथा रामस्वरूप वर्मा जी की पार्टी समाज दल का एकीकरण हुआ और शोषित समाज दल नामक नई पार्टी का गठन किया गया। एक दार्शनिक तथा एक क्रांतिकारी के संगम से पार्टी में नई ऊर्जा का संचार हुआ। जगदेव बाबू पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री के रूप में जगह जगह तूफानी दौरा आरंभ किया। वे नए नए तथा जनवादी नारे गढ़ने में निपुण थे। सभाओं में जगदेव बाबू के भाषण बहुत ही प्रभावशाली होते थे। जहानाबाद की सभा में उन्होंने कहा था, दस का शासन नब्बे पर नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, सौ में नब्बे शोषित है, नब्बे भाग हमारा है, धन धरती और राजपाट में नब्बे भाग हमारा है। पाँच सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को जगदेव बाबू हजारों की संख्या में शोषित समाज का नेतृत्व करते हुए अपने दल का काला झंडा लेकर आगे बढ़ने लगे। कुर्था में तैनात डीएसपी ने सत्याग्रहियों को रोका तो जगदेव बाबू ने इसका प्रतिवाद किया और विरोधियों के पूर्वनियोजित जाल में फंस गए। सत्याग्रहियों पर पुलिस ने अचानक हमला बोल दिया। जगदेव बाबू चट्टान की तरह जमे रहे और अपना क्रांतिकारी भाषण जारी रखा। निर्दयी पुलिस ने उनके ऊपर गोली चला दी। गोली सीधे उनके गर्दन में जा लगी। वे गिर पड़े। पुलिस घायलावस्था में उन्हें पुलिस स्टेशन ले गई। पानी पानी चिल्लाते हुए जगदेव जी ने थाने में ही अंतिम सांसें ली। दोस्तों, पुलिस की इस शर्मनाक हरकत के कारण भारत का सपूत बेटा इस दुनिया को अलविदा कह गया। दोस्तों, आपको जगदेव बाबू जी की जीवनी से क्या सीखने को मिला, कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।